Hello my dear students, हम लोग लेक्चर नंबर वन स्टार्ट करने वाले न्यू चैप्टर के लिए, ठीक है। चैप्टर का क्या नाम है? न्यूक्लियाई, ठीक है। So this is our new chapter. और ये चैप्टर हम लोग कौन सा सीक्वेंस में पढ़ने वाले हैं, मैं यहाँ पर मार्क करके रख दिया हूँ, ठीक है। फर्स्ट में हम लोग जानेंगे Atomic masses के बारे में, नंबर सेकंड में atomic number and mass number के बारे में, नंबर थ्री, थ्री में हम लोग जानेंगे nuclear size and nuclear density, number four में isotopes, isobar एंड आइसोटोन्स। ये हम लोग का सीक्वेंस रहेगा, ठीक है। सो लेक्चर नंबर वन में हम लोग मोस्ट प्रोबेबली वन से लेके फोर तक, ठीक है, ये हम लोग कवर करने को ट्राई करेंगे, ठीक है। सो ये हम लोगों का इंडेक्स है कि हम लोग ये सीक्वेंस में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। जो फर्स्ट टॉपिक था हम लोगों का न्यूक्लियाई का, वहां पर क्या लिखा था हम लोग ने? Atomic masses, ठीक है। Atomic masses मतलब क्या होता है, ठीक है, जो भी हम लोगों का एटॉमिक एंड न्यूक्लियर, ठीक है, nuclear masses को, ठीक है, एटॉमिक एंड nuclear masses को हम लोग क्या करेंगे, मेजर्ड करेंगे, ठीक है। और ये जो यूनिट, द यूनिट जो रहेगा जिसको हम लोग क्या करेंगे, atomic masses and nuclear masses को मेजर्ड करेंगे, इसको क्या बोलेंगे हम लोग, एटॉमिक मास यूनिट, ठीक है। दिस इज शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया है ए एम यू, ठीक है। सो यहाँ पर हम लोगों का ये पार्ट क्लियर हो गया। वही पार्ट यहाँ पर डेफिनेशन वाइज लिखा है, देखो, the unit in which atomic and nuclear masses are measured is called as atomic mass unit, ठीक है। सो अब हम लोग देखते हैं वन एटॉमिक मास यूनिट कितना होता है। ये हम लोगों का वन बाय ट्वेल्व, ठीक है, one by twelve of mass of, of an atom किसका रहेगा हम लोगों का, सी सिक्स ट्वेल्व का, ठीक है, कार्बन एटम का रहेगा। तो ये हम लोगों का क्या हो गया, ये पार्ट यही मैंने यहाँ पर डिफाइन किया है। One atomic mass unit is defined as one by twelfth of the mass of an atom of C six twelve, ठीक है। और इसको हम लोग रिप्रेजेंटेशन वाइज क्या लिख दिया, यू लिख दिया। वी नो दैट हम लोग का एवोगैड्रो कांस्टेंट कितना होता है, six point zero two three into ten to the power of twenty three, ठीक है। अब हम लोग क्या निकालेंगे, मास निकालेंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर mass of an atom of C six twelve का कितना होगा ये हम लोगों को जानना है, ठीक है। So mass of one atom, ठीक है, one atom of C twelve कितना हो जाएगा हम लोगों को यहाँ पर देखते हैं, ठीक है, ट्वेल्व डिवाइडेड बाय कितना होता है हम लोगों का, एक सेकेंड, ये हो जाएगा twelve divided by six point zero two three into ten to the power of twenty three. ये हम लोगों का क्या मिल गया, मास मिल गया, ठीक है। So A M U is equal to one by twelve into twelve divided by, क्योंकि mass of an atom of ये वाला लेना है तो twelve divided by six point zero two three into ten to the power of twenty three इन टर्म्स ऑफ ग्राम आ जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पर वन बाई ट्वेल्व है, हाँ, ये देखो ये वा-, ये वाला वन बाई ट्वेल्व, सो ये पा-, पार्ट कैंसल, जब हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो one point six six into ten to the power of ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी सेवन, ये कितना हो जाएगा हम लोगों का, sorry minus twenty four in terms of gram लिखा है, तो ये पार्ट हम लोगों का ठीक ही लिखा था, ठीक है, ये पार्ट हम लोगों को इन टर्म्स ऑफ ग्राम दिया है, ठीक है। तो इन टर्म्स ऑफ केजी कितना हो जाएगा, one atomic mass unit equal to one point six six into ten to the power of minus twenty seven K G हो जाएगा, ठीक है। सो यहाँ से हम लोगों को atomic mass unit in terms of gram मिल गया, इन टर्म्स ऑफ केजी भी मिल गया, ठीक है। अब हम लोगों का इन टर्म्स ऑफ किस किस के लिए, देखो एटॉमिक मास यूनिट हम लोगों का मास ऑफ इलेक्ट्रॉन के लिए लेंगे, प्रोटॉन के लेंगे और neutron के लिए लेंगे, ठीक है। मास ऑफ इलेक्ट्रॉन कितना होगा, zero point zero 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 five five U, that means zero इतना यूनिट हम लोगों का क्या रहेगा, मास रहेगा ऑफ इलेक्ट्रॉन, और ये यू जो दिया है this is for atomic mass unit, ठीक है। मास ऑफ प्रोटॉन कितना होगा, one point zero zero seven three U, ये किसके लिए होगा, this is mass of proton. Similarly mass of neutron जो रहेगा ये किसके टर्म्स में लिख रहा है हम लोग, एटॉमिक मास यूनिट के टर्म्स में लिख रहा है, तो one point zero zero eight U रहेगा, ठीक है। ये किसके लिए आ गया हम लोगों का, this is mass of neutron, ठीक है। तो ये पार्ट हम लोगों को याद होना चाहिए। अब हम लोगों का सेकंड टॉपिक है दिस इज इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो हम लोग generally small E capital V लिखता है, ठीक है। और ये हम लोगों का क्या होता है, it is the smallest unit of energy, जो हम लोगों का स्मॉलेस्ट यूनिट है ये इलेक्ट्रॉन वोल्ट में लिखा जाता है, ठीक है। अब हम लोगों को पता है जो एनर्जी होता है या फिर वर्क डन रहेगा वो क्या होता है हम लोगों का, चार्ज इनटू पोटेंशियल we, ठीक है। सो वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट हम लोगों का ये charge one point six zero two into ten to the power of minus nineteen into ये वन दे दिया, तो one electron volt in terms of joule में लिखेंगे तो one point six zero two into ten to the power of minus nineteen joule हो जाएगा, हो जाएगा। सो यहाँ से हम लोगों को क्या मिलेगा, जो एनर्जी का सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट, ठीक है, या फिर हम लोगों को एनर्जी मतलब क्या हो गया, वर्क हो गया, ठीक है। तो वो हम लोगों को पता है Q into we formula होता है, और ये हम लोगों का चार्ज डाल दिया one point six zero two into ten to the power of minus nineteen डाल दिया, और वोल्ट कितना डाल दिया, वन डाल दिया। तो यहाँ से हम लोगों को वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट मिल गया one point six zero two into ten to the power of minus nineteen joule, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, जो एनर्जी है, ठीक है, एनर्जी हम लोगों का कितना होता है, एम सी स्क्वायर होता है, ठीक है। ये हम लोगों का फेमस कौन सा है, आइंस्टाइन मास एनर्जी, ठीक है। तो E equal to M C square. अब हम लोगों को पता है जो एम है वो वन एटॉमिक मास यूनिट जो लेंगे one point six six into ten to the power of minus twenty seven K G, और सी जो है हम लोगों का कितना होता है, three into ten to the power of eight, ठीक है। ये हम लोग ने एटॉमिक मास यूनिट के टर्म्स में ले लिया, ठीक है। सो यहाँ से हम लोगों को ये पार्ट क्लियर हो गया ये, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं जो यहाँ पर जो ई है हम लोग ने क्या लिखा, एम सी स्क्वायर, और मास जो लिखा है हम लोग ने one point six six into ten to the power of minus twenty seven K G and C जो लिखा है हम लोग ने three into ten to the power of eight metre per second लिखा है, ठीक है। सो हम लोग जब कैलकुलेट करेंगे तो कितना आ जाएगा, one point four nine into ten to the power of minus ten joule आ जाएगा, ठीक है। इन टर्म्स ऑफ जूल आ गया। अब हम लोग क्या करेंगे, सपोज इन टर्म्स ऑफ हम लोगों को, ठीक है, A M U, one A M U मतलब कितना होगा इन टर्म्स ऑफ यहाँ पर जानना चाहे तो हम लोग क्या करेंगे, energy is equal to one point four nine into ten to the power of minus ten divided by, ठीक है, कितना होगा one point six into ten to the power of minus nineteen, ये हम लोगों को पता है, ठीक है। One electron volt in terms of electron volt लिखेंगे तो ई जो हम लोगों का आएगा nine hundred and thirty one point one five into ten to the power of six रहेगा, ठीक है। तो इन टर्म्स ऑफ क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब देखो यहाँ पर हम लोग इसी चीज़ को ई इक्वल टू कितना लिखें, nine three one point one five ten to the power of six है तो क्या लिख सकते हैं, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम लोगों का जो E equal to M C square है, इसको हम लोग ने रिड्यूस फॉर्म में कितना बना दिया हम लोग ने, E equal to in terms of, ठीक है, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में 931 पॉइंट, ठीक है, one five in terms of A, ये जो कंडीशन है, ठीक है, ये भी हम लोगों का यूज हो जाएगा, ठीक है। तो ये पार्ट हम लोगों को ये क्लियर हो गया, one atomic mass unit equal to 931.15 mega electron volt मिल गया, ठीक है। अब हम लोगों का कंसेप्ट आता है discovery ऑफ neutron, ठीक है। तो neutron कैसे डिस्कवर हो गया इसको हम लोगों को जानना है, ठीक है। सो पहले इसको मैं क्या करता हूँ, थोड़ा इरेज कर देता हूँ, ठीक है, ताकि एक्सप्लेन इजीली कर पाऊँ, ठीक है। इसको थोड़ा इरेज कर दे रहा हूँ। हम्म, अब देखो यहाँ पर मेन मेन पार्ट हम लोग यहाँ पर पढ़ लेंगे, ठीक है। सो यहाँ तक हम लोगों का हो गया। अब हम लोग का neutron कहाँ से आया ये हम लोगों को जानना है, ठीक है। हम लोग ने पहले से पढ़ के रखा, ठीक है, न्यूक्लियस आ रहा था, आ रहा था। अब यहाँ पर neutron का discovery कैसे आया neutron. Neutron जो है हम लोगों का कैसा पार्टिकल है, न्यूट्रल पार्टिकल है, ठीक है, कैरिंग नो चार्ज। चार्ज रहता है क्या neutron का? नो चार्ज, ये तो तुम लोग केमिस्ट्री में भी पढ़ा है, ठीक है। हैविंग मास इक्वल टू रफली, जो मास होता है neutron का वो किसका बराबर रहता है, मास ऑफ the proton का रहता है, ठीक है। ये कैसे एक्सपेरिमेंटली किया गया, ये जो हम लोगों का neutron है वो एक्सपेरिमेंटली जो किया गया था वो चाडविक बोल के एक साइंटिस्ट है उसने किया था। उसने क्या किया था ये हम लोगों को जानना है, ठीक है। इसने जो चाडविक ने चाडविक ने क्या किया था, एक्सपेरिमेंटली, ठीक है, एक्सपेरिमेंटली क्या किया था, इसने बॉम्बार्ड किया था किसको, बेरिलियम को, ठीक है, यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, जो रिएक्शन है वो लिख दे रहा हूँ, ठीक है। बेरिलियम को यहाँ पर, दिस इज our कौन सा है, बेरिलियम को, ठीक है, was bombarded with alpha particles, ठीक है, अल्फा पार्टिकल्स के साथ क्या किया इसने, बॉम्बार्ड कर दिया, ठीक है। और हम लोगों को पता है जो अल्फा पार्टिकल्स है वो हम लोगों का किसके बराबर रहेगा, ये हम लोग ने किसमें पढ़ा था, एटम्स में भी पढ़ा था, ठीक है। तो हम लोगों का क्या लिख दिया, हीलियम का एच ई टू फोर लिख दिया, ठीक है। अब वो करने के बाद ये जो बॉम्बार्डमेंट हुआ, ये जो बॉम्बार्डमेंट हुआ, ठीक है, इसके बाद हम लोगों का क्या मिला, सी सिक्स ट्वेल्व प्लस, ठीक है, जीरो एन वन, ये देखो ये हम लोगों का किसके लिए प्लस यहाँ पर क्यू मिला गया, ठीक है। सो ये जो है, ये जो है, ये हम लोग का ये क्या रिप्रेजेंट करता है, दिस रिप्रेजेंट neutron, जिसका mass number कितना होता है हम लोगों का, वन होता है, एंड चार्ज, ठीक है, चार्ज नंबर कितना होता है हम लोगों का, जीरो होता है, ठीक है। सो ये चाडविक ने एक्सपेरिमेंटली करके मिला, some neutrons particles were emitted, ये वाला, ये वाला पार्ट बोल रहा हूँ, न्यूट्रॉन्स पार्टिकल वेर इमिटेड कब हुआ था, जब बेरिलियम को अल्फा पार्टिकल के साथ क्या किया था, बम्बार्डमेंट किया था, ठीक है। अब उसके बाद इसने सटन, ठीक है, यहाँ पर कंक्लूड किया, और ये देखो, ये some neutral particles were emitted whose mass was रफली equal to the mass of the proton, ठीक है। ये इसको एक्सपेरिमेंटली करने के बाद ये मिला कि मास ऑफ द प्रोटॉन के साथ क्या है, इक्वल है। और फ्री neutron is unstable, जो फ्री neutron है वो क्या है हम लोग का, अनस्टेबल है, उसके बारे में ये मैंने प्रॉपर्टीज में भी थोड़ा बहुत बताया है, ठीक है। और जो इसका लाइफ टाइम होता है वो कितना होता है हम लोगों का, ये portion the mean life time of neutron is thousand second, ये पोर्शन तुम लोग याद कर लेना, ठीक है। कभी कभार पूछा जाता है what is the mean life time of the neutron that is equal to thousand second, ठीक है, ये कभी कभार पूछा जाता है, वन मार्क्स में पूछा जाता है, ठीक है। So neutron is stable inside the nucleus, जो neutron है, ठीक है, वो कहां पर स्टेबल है हम लोगों का, न्यूक्लियस में, लेकिन आउटसाइड रहेगा तो अनस्टेबल भी रहेगा, उसके बारे में हम लोग जानेंगे, ठीक है। सो ये हम लोगों का डिस्कवरी ऑफ क्या कर दिया, neutron के बारे में जान लिया। Bombardment of beryllium with alpha particles करने के बाद हम लोगों को ये मिला। अब देखो यहां पर बैलेंस करके भी देख सकते हो, फोर प्लस टू कितना हो गया, सिक्स, सिक्स, यहां पर जीरो, नाइन प्लस फोर कितना हो गया, थर्टीन, ट्वेल्व प्लस वन कितना हो गया, थर्टीन। सो ये अब हम लोगों का क्या हो गया, बैलेंस्ड हो गया, ठीक है। बैलेंस तो ऑब्वियसली जरूरी है, तो ये वाला पार्ट हम लोगों का हो गया। अब हम लोगों का आता है क्या आता है? Atomic number. Atomic number ये जानने से पहले हम लोग क्या करेंगे, जो प्रॉपर्टीज है neutron का वो भी हम लोग जान लेंगे, ठीक है। Neutrons is constituent of nucleus, जो हम लोग ने डिस्कस वो कर लिया। जो neutron है वो किसका है, न्यूक्लियस से रहेगा। एंड ये एक एलिमेंट्री पार्टिकल है जिसका मास ऑफ the proton हम लोग ने कंक्लूड किया था, और जो मास ऑफ द प्रोटॉन कितना होता है 1.6 point six into ten to the power of minus twenty seven, जो हम लोग ने यहाँ पर बोला था। एंड रफली mass is equal to the mass of the proton, यही हम लोग ने पॉइंट वन कंक्लूड किया, ठीक है। अब number second point, being neutral it it possesses high penetrating power. ये प्रॉपर्टी याद रख लेना कि जो neutron है वो न्यूट्रल होने की वजह से इसका जो पेनिट्रेटिंग पावर होता है वो क्या होता है, एकदम ज्यादा रहता है। अब हम लोग का third properties, it is uncharged particle, obviously charge नहीं है, and hence electric field and magnetic field जो है वो क्या रहेगा, उसका इफेक्ट नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि पार्टिकल कैसा है हम लोगों का, अनचार्ज्ड है। अनचार्ज्ड हो गया मतलब हम लोग का electric field and magnetic field, E मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए, बी मतलब मैग्नेटिक फील्ड में नो इफेक्ट रहेगा, कुछ भी इफेक्ट नहीं देगा। क्यों? क्योंकि कैसा है पार्टिकल, अनचार्ज्ड है। फिर उसके बाद हम लोग का फोर, ठीक है, ऑल्सो ड्यू टू इस न्यूट्रल नेचर, इसका न्यूट्रल नेचर की वजह से हाई पेनिट्रेटिंग पावर रहेगा, तो आयनाइजेशन पावर कैसा रहेगा हम लोगों का, एकदम लो रहेगा। ये टर्म याद रख लेना, high penetrating power and low ionization power किसमें रहेगा हम लोगों का, neutron में रहेगा, ठीक है। पॉइंट नंबर फोर। अब पॉइंट नंबर फाइव हम लोगों का क्या है, neutron is a stable particle within the nucleus. However, मैं वही पार्ट यहां पर बोलने वाला था, ठीक है। ये देखो यहां पर जो डिस्कस किया था, neutron is stable inside the nucleus, ठीक है। और यदि हम लोगों का however the nucleus outside the neutral is an unstable particle, और ये जब हम लोगों का आउटसाइड the जो रहेगा न्यूक्लियस रहेगा वो क्या हो जाएगा, हम लोग का अनस्टेबल हो जाएगा। और ये जो डीके होता है इसका डेप्थ में हम लोग आगे में पढ़ेंगे। ये जो हम लोगों का सिंपली देखा जाए तो ओ एन वन, ठीक है, जीरो एन वन, इसको हम लोग जब डीके करेंगे तो हम लोगों का ये वाला पार्ट आएगा, ठीक है, one H one plus E minus one zero plus ये वाला, ये वाला हम लोग क्या बोलते हैं, इसको बोला जाता है एंटी न्यूट्रिनो, ठीक है। सो ये हम लोग आगे में डेप्थ में पढ़ेंगे, डेप्थ में इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। और इसका जो मास होता है प्रैक्टिकली कितना होता है हम लोगों का, जीरो रहता है, ठीक है। प्रैक्टिकली ये जो ये ये किसके बारे में बोल रहा हूं मैं, एंटी न्यूट्रिनो का ये जो इमिट किया गया है, ठीक है, डीके होने के बाद, डीके होने के बाद इसका जो प्रैक्टिकली मास है वो कितना होगा, जी जीरो रहेगा। एंड जो स्पिन रहता है, ठीक है, तुम लोग ये केमिस्ट्री में भी पढ़ा होगा, इसका स्पिन कितना होगा, हाफ स्पिन रहता है, ठीक है।
तो ये पार्ट हम लोगों का पूरा क्लियर, ठीक है। ये प्रॉपर्टीज है किसके लिए, neutron के लिए, ठीक है। अब हम लोगों का टॉपिक आता है, क्या आता है, atomic number. अब atomic number मतलब हम लोगों को पता है it is the number of protons जो भी प्रेजेंट रहेगा किसमें, nucleus of an atom of the element. So जितना प्रोटॉन्स प्रेजेंट रहेगा किसमें, न्यूक्लियस ऑफ एन एटम में, उसको क्या बोलेंगे हम लोग, atomic number. Z equal to number of protons is equal to number of electrons. और इसको हम लोग किससे रिप्रेजेंट करता है, जेड से, ठीक है। ये तो तुम लोग केमिस्ट्री से भी पढ़ते आ रहा है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब हम लोगों का आता है mass number. Mass number किससे रिप्रेजेंट करेंगे हम लोग, ए से। That is mass number क्या होता है, और यहां पर हम लोग टर्म्स जानेंगे। It is the total number of protons plus neutrons present in the inside the atomic nucleus of the element and it is represented by क्या होता है, ए होता है, ठीक है। और हम लोगों को पता है total number of protons and neutrons present inside the atomic nucleus of the element, ठीक है। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, mass number बोला जाएगा, ठीक है। That means A equal to number of protons, protons के लिए क्या लिख दिया हम लोग यहां पर, ठीक है, यहां पर लिख दिए number of protons plus number of क्या होगा, न्यूट्रॉन्स। ये हम लोगों को जो देगा, ये क्या देगा हम लोगों का, ये वाला पार्ट हम लोगों को देगा mass number, ठीक है। एंड नंबर ऑफ प्रोटॉन्स मतलब क्या होता है हम लोगों का, A equal to number of protons मतलब हम लोगों को ये वाला पार्ट, ठीक है, Z plus number of neutrons, ठीक है। ये पार्ट हम लोगों का क्लियर हो गया, ठीक है। सो ये देखिए atomic A equal to number of protons plus number of neutrons, तो A minus Z is equal to क्या लिख देंगे हम लोग, एन। एंड ये जो एन है इसको क्या लिख दिया, number of neutrons. So this is number of neutrons, ठीक है। This is mass number, this is atomic number. ऐसे करेंगे तो हम लोग क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, आराम से नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स कैलकुलेट कर सकता है, ठीक है। सो यहां पर देखते हैं a nuclide is represented as, ठीक है, जो भी हम लोग का न्यूक्लाइड है ये कैसे रिप्रेजेंट करेगा, सपोज सी सिक्स ट्वेल्व, ठीक है, ये हम लोगों का क्या होता है, ये होता है atomic number और ये हम लोगों का क्या होता है, mass number होता है, ठीक है। एंड एक्स जो होता है, जो भी केमिकल सिंबल है, ठीक है, जैसे ये किसके लिए रहेगा, सी कार्बन के लिए रहेगा, ठीक है, गोल्ड के लिए हो गया, ये हम लोगों का किसके लिए गया, यूरेनियम के लिए हुआ हुआ। सो यहां पर ये वाला पार्ट हम लोगों को क्लियर हो गया, ठीक है। सो ये तो तुम लोग केमिस्ट्री में इजीली डील करके आया हुआ है, ठीक है।
ओके, चलो ये पार्ट हम लोगों को पूरा क्लियर हो गया, ठीक है। हम लोग क्या पढ़ा, atomic number भी पढ़ लिया और उसके बाद क्या पढ़ा, mass number भी पढ़ लिया। अब हम लोग पढ़ेंगे nuclear size. Nuclear size जो है, ठीक है, एक्सपेरिमेंटली जब मेजर किया गया, हम लोगों को पता है ये कैसा रहेगा, in the form of sphere रहेगा, ठीक है। सो वॉल्यूम ऑफ जो हम लोगों का न्यूक्लियस रहेगा वो क्या लिख सकते हैं, four by three pi r cube, ठीक है। और ये जो हम लोगों का it is directly proportional to किसका रहेगा, जो भी हम लोगों का mass number का, ठीक है। ये कैसे मिला, ये हम लोगों का एक्सपेरिमेंटल मेजरमेंट था, ठीक है। और वेर are जो है ये हम लोगों का क्या है, this is radius of nucleus, ठीक है। सो क्योंकि हम लोगों का ये वाला जो nuclear size कैलकुलेशन के लिए यहाँ पर हम लोगों का किस फॉर्म में है, this is in the form of sphere, जिसका रेडियस क्या लिख दिया हम लोग ने, आर लिख दिया। और ये जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसका है, mass number का, ठीक है। So four by three pi r cube is directly proportional to A, ठीक है। सो यहाँ से हम लोगों को क्या मिलेगा, आर, ये जो हम लोगों का कांस्टेंट है इसको मैं ऐसे ही लिख दे रहा हूँ। So R is directly proportional to A to the power of one by three लिख सकते हैं ऐसे करके, ठीक है। इसको हम लोग शिफ्ट करके three, three divided by four, यहाँ पर ये क्या हो जाएगा हम लोगों का नीचे में पाई चला जाएगा, ठीक है। इसका जो वैल्यू होता है उसको मैंने are not से रिप्रेजेंट कर दिया और ये हो जाएगा R equal to R naught A one by three, ठीक है। ये जस्ट हम लोग ने शिफ्ट करके और ये जो हम लोग कैलकुलेशन किया वो आ जाएगा one point two into ten to the power of minus fifteen, क्या हो जाएगा पाई, ठीक है। सिर्फ ये वाला पार्ट नहीं, इसका जो हम लोगों का कांस्टेंट होता है जो वैल्यू है, ठीक है, यहाँ पर ये पार्ट भी रहेगा प्लस दूसरा कैलकुलेशन करने के बाद हम लोगों को कितना मिलेगा one point two into ten to the power of minus fifteen metre रहेगा। और जो ए है, ए जो, ठीक है, ये हम लोगों का क्या होता है, mass number है, वो डिफरेंट एलिमेंट के लिए क्या रहेगा, डिफरेंट रहेगा। देयरफॉर एटॉमिक जो न्यूक्लियाई है वो डिफरेंट एलिमेंट्स के लिए क्या रहेगा, डिफरेंट साइज भी रहेगा, ठीक है। ओके, चलो ये पार्ट भी हम लोगों का क्लियर हो गया। ये याद रख लेना, आर यहाँ पर ये कांस्टेंट है तो इसको हम लोग कंसीडर नहीं किया, R is directly proportional to A to the power of one by three. और उसके बाद इसको जो हम लोगों का प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट रिमूव करने के लिए, रिमूव करने के लिए यहाँ पर are not दिया और इसका जो वैल्यू होता है वो कितना होता है one point two into ten to the power of minus fifteen in terms of metre होता है। अब हम लोगों का टर्म आ गया nuclear density. Nuclear density मतलब क्या होता है ये हम लोग देखते हैं, ठीक है। पहले इसको हम लोग खत्म करें। अब हम लोगों का आ गया nuclear density. अब nuclear density मतलब, ठीक है, डेंसिटी, डेंसिटी मतलब हम लोगों को पता है क्या होता है, मास डिवाइडेड बाय वॉल्यूम होता है। सो मास ऑफ यहां पर किसका होगा, nucleus divided by volume. So mass of the nucleus, यहां पर देखो वॉल्यूम मतलब, अ, four by three pi r cube ये होगा।
Volume four by three pi r cube, volume यहाँ पर कितना हो गया four by three pi r cube. और ये जो वॉल्यूम हो जाएगा, अभी मैंने बताया आर इक्वल टू कितना होता है, R naught A one by three होता है, ये हम लोग ने डील कर चुके हैं, ठीक है। सो यहाँ से हम लोगों का आर क्यूब होगा तो आर क्यूब इक्वल टू ये कितना हो जाएगा, आर क्यूब इंटू ए होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये वाला पार्ट में आर, ये एज अ होल क्यूब कर दो, ठीक है, यहाँ पर भी क्यूब कर दो तो ये आर क्यूब आ जाएगा, यहाँ पर A to the power of three into one by three ये कैंसिल हो जाएगा, तो आर क्यूब इक्वल टू ये हम लोगों का ये वाला पार्ट आ जाएगा, three three get cancel, so R cube equal to ये वाला पार्ट हो गया, ठीक है। So four by three pi R naught cube A आ जाएगा, ठीक है, ये पार्ट हो गया। So mass of the nucleus हो जाएगा एम इंटू ए, क्यों? क्योंकि mass of the average of the nucleon and R हम लोगों का क्या गया, रेडियस, ठीक है। सो ये पार्ट हो गया। सो डेंसिटी कितना हो गया, M A divided by four by three, ये वाला देखो मास जो है वो हम लोगों को कितना आ गया, एम ए, ठीक है। सो डेंसिटी हम लोगों का कितना हो जाएगा, mass divided by volume, volume four by three pi R naught cube A, ठीक है, ये वाला पार्ट हो गया। ये ए ए क्या हो गया हम लोगों का, कैंसल हो गया होगा। सो यहां से हम लोग ये थ्री ऊपर में चला जाएगा, थ्री यहां पर three M divided by four pi R naught cube आएगा, आएगा। यही देखो यहाँ पर ये करके ऐसे लिखा three M divided by four pi R naught cube. अब हम लोगों यहाँ पर m का वैल्यू डाल देंगे, ठीक है, यहाँ पर कितना डालेंगे, one point six six into ten to the power of minus twenty seven, ठीक है, और हम लोगों का पाई का वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर और are not का वैल्यू यहाँ पर देखो one point two into ten to the power of minus fifteen, ठीक है। सो are not का वैल्यू ये वाला, ये वाला डाल दिया, ठीक है। तो ये कैलकुलेट करेंगे तो हम लोगों को कितना मिलेगा, यहाँ पर देखते हैं, ये यहाँ पर हम लोगों को मिला, कितना मिला, two point two nine into ten to the power of seventeen K G per metre cube मिला, ठीक है। सो ये वाला देख लेना, density equal to mass by volume, ठीक है, वॉल्यूम का ये वाला कर लिया, ये ये कैंसिल हो गया। सो मास इंटू थ्री ये ऊपर चला जाएगा, four pi R naught cube, R naught का वैल्यू डाल दिया, एम का वैल्यू डाल दिया, तब जाके ये फॉर ये हम लोगों को वैल्यू मिला, ठीक है। सो कभी कभार प्रूफ ऐसे करके भी आता है, तो ये तुम अच्छे से नोट कर लेना। Hence density of nucleus is same for all the elements. यहां से हम लोगों को कैलकुलेशन करने के बाद ए तो पार्ट कैंसिल हो गया, ए जब कैंसिल हो गया तो क्या हो रहा है हम लोगों का mass number में डिपेंड हो रहा है क्या, नहीं हो रहा है। इसीलिए यहां पर कंक्लूजन में लिखा density of nucleus is same for all the elements which is very large as compare to the density of the ordinary matter, ठीक है। तो यहां से हम लोगों को ये पार्ट क्लियर हो गया कि वो क्या रहेगा हम लोगों का, सेम रहेगा। क्यों? क्योंकि इंडिपेंडेंट है।
इंडिपेंडेंट ऑफ mass number है, ठीक है। mass number से क्या है हम लोगों का, इंडिपेंडेंट है, इसीलिए ये क्या हो गया हम लोगों का, सेम हो गया। ओके, चलो ये पार्ट हम लोगों का क्लियर। अब हम लोगों का isotopes, isotopes, ठीक है। isotopes मतलब क्या होता है, जिसका atomic number क्या रहेगा हम लोगों का, सेम रहेगा। For example one H one, one H two, ये वाला, ठीक है, ये वाला हम लोगों का क्या रहेगा, isotopes ऑफ क्या लिखेंगे हम लोग, हाइड्रोजन लिखेंगे कि नहीं। सो, यहां पर देखो atomic number क्या है हम लोगों का, सेम atomic number, ठीक है। तो ये हम लोगों का क्या हो गया, isotopes ऑफ हाइड्रोजन, ये वाला वन वन वन, ठीक है। तो ये atomic number, this is our atomic number, ठीक है, और atomic number सेम है तो ये हम लोगों को पता है ये किसका होगा, isotopes ऑफ हाइड्रोजन। सिमिलरली यहां पर इसके बारे में मैं ज्यादा वो डिस्कस नहीं कर रहा हूं, ठीक है। अब यहां पर देखो ये वाला जो हम लोगों का, ये तुम लोग केमिस्ट्री में पढ़ाई है, ये सिक्स, ये भी सिक्स, ये भी सिक्स, ये भी सिक्स, ये भी सिक्स, ठीक है। सो एटॉमिक जो हम लोगों का नंबर है वो सेम है, बट जो हम लोगों का यहाँ टेन, इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, तो इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, this is the isotopes of carbon, ठीक है। सो isotopes मतलब हम लोगों को पता है atomic number क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, ठीक है। सो अब isotopes है, isotopes of the element have the same atomic number, but ठीक है, यहां पर क्या होगा, and hence they have identical chemical properties, but due to the different atomic weight their physical properties are different. यह चीज याद रख लेना, जो एटॉमिक वेट, जैसे यहां पर देखो वन टू थ्री, ठीक है, mass number का जो एटॉमिक वेट है वो डिफरेंट होने की वजह से फिजिकल प्रॉपर्टीज भी क्या हो जाएगा हम लोग का, डिफरेंट हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग सपोज एवरेज निकालना पड़े तो वो भी हम लोग कर सकते हैं। The atomic weight of an element is the weightiest of the average of, जैसे फॉर एग्जांपल, ठीक है, ये हम लोगों का सपोज नियोन का, ठीक है, नियोन का दिया है ट्वेंटी, एक मास दिया है, ठीक है, mass isotopes of, isotopes of neon, ठीक है, इसका अब हम लोगों को क्या निकालना है, जो भी हम लोग का एवरेज वेटेड है, तो क्या हो जाएगा, ट्वेंटी दिया है, ठीक है, उस दूसरे का कितना दिया है, ट्वेंटी टू दिया है, और किस रेशियो में हम लोगों का nine is to one, nine is to one, तो एवरेज एटॉमिक वेट हो जाएगा कितना हो जाएगा, ट्वेंटी इंटू Nine plus one into twenty two divided by कितना हो जाएगा, नाइन प्लस वन। सो यहाँ से हम लोग एवरेज जो निकालेंगे वो कितना हो जाएगा, अप्रोक्सीमेटली ट्वेंटी पॉइंट टू हो जाएगा। सो ये हम लोगों का क्या हो जाएगा, this is our average weighted. याद रखना ये हम लोगों का किसके लिए किया हम लोग ने, न्यून के लिए, ठीक है। सपोज यहाँ फॉर एग्जांपल न्यून का जो दो isotopes है जिसका मास दिया गया है, ठीक है, मासेस वेट दिया है ट्वेंटी एंड ट्वेंटी टू, जो रेशियो वाइज दिया है कितना है nine is to one, nine is to one. तो इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो, इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो और दोनों को क्या कर दो, सम ले लो, तो ये हम लोगों को क्या मिलेगा, एवरेज वेटेड मिल जाएगा, ठीक है। अब हम लोगों का लास्ट आज का लेक्चर के लिए isobars. isobars मतलब क्या होता है, जिसका एटॉमिक वेट क्या होगा हम लोगों का, सेम रहेगा, ठीक है। एटॉमिक वेट वो कैसा रहेगा हम लोग का, सेम रहेगा। For example N A eleven twenty two, N, ठीक है, एन ये हम लोगों का ए सोडियम के लिए लिखा हूं टेन ट्वेंटी टू। ये देखो ये जो हम लोगों का, ठीक है, एटॉमिक जो वेट है वो क्या है हम लोग का, सेम है, बट डिफरेंट atomic number. ये देखो atomic number, atomic number कैसा है हम लोगों का, डिफरेंट है, है? तो ये प्रॉपर्टी को हम लोग क्या बोलेंगे, isobars बोला जाएगा। अब इसमें क्या होगा, इसमें जैसे फिजी जो chemical properties of isobars are different. क्यों केमिकल प्रॉपर्टीज डिफरेंट होगा, क्योंकि हम लोगों का जो atomic number है वो कैसा रहेगा हम लोगों का, डिफरेंट रहेगा, ठीक है। So but their physical properties may be identical due to some क्या रहेगा हम लोग का एटॉमिक वेट की वजह से, ठीक है, ये सेम होने की वजह से ये फिजिकल प्रॉपर्टीज है वो क्या हो सकता है, आइडेंटिकल हो सकता है। आइडेंटिकल मतलब क्या होता है, सेम हो सकता है, बट केमिकल जो केमिकल प्रॉपर्टीज है वो क्या रहेगा हम लोगों का, वो हम लोगों का डिफरेंट रहेगा। किस केस में, isobars में, ठीक है। तो ये पार्ट में ये कंफ्यूज मत होना, ये सबसे इंपॉर्टेंटली ये वाला पॉइंट तुम लोगों को मैं बोल दे रहा हूं। एटॉमिक, ठीक है, यहां पर ये कंडीशन एटॉमिक, ये chemical properties same but physical properties क्या रहेगा, different in case of isotopes. But isobars में हम लोगों का chemical properties are different but physical properties में आर आइडेंटिकल, मतलब क्या हो गया हम लोगों का, सेम हो जाएगा। क्यों, because of atomic weight. So ये वाला पॉइंट्स तुम लोग स्पेशली क्या कर लेना, याद कर लेना, ठीक है। ओके, चलो, थैंक यू एवरीवन।